अर्थिववस्ता को मजबूती से संभाले रखा आज रिकॉर्ड लेवल पर अनाज की सरकारी खरीद हो रही हैं किसानों के बैंक खात्वा में सीधे पैसे जा रहे हैं वैक्सिन के बढ़ते हुए कबरेट के साथ साथ आर्थिक सामाजिक गतिवीदियां हो खेल जगत हो टुरीजम हो एंटरेटेन्मेंट हो सब तरफ सकारात्म गतिवीदियां तेज हो रही हैं आने वाले त्योहरों का मौसम इससे और गति देगा और शक्ति देगा साथ क्यों एक जमाना था जब मेडिन ये कंट्री मेडिन भो कंट्री इसी का बोलवाला था बहुत क्रेज हुआ करता था लिकिन आज हर देश वासी ये साथ शात अनुभव कर रहा है कि मेडिन ये इंडिया की ताकत बहुत बड़ी होती है और इसलिए आज मैं आपसे फिर ये कहूंगा कि मैं हर छोटी सी छोटी चीज जो मेडिन इंडिया हो जिसे बनाने में किसी भारत वासी का पसीना बहा हो उसे खरीदने पर जोड देना चाहिए और ये सब के प्रयास से ही संभव होगा जैसे स्वच्छ भारत अभियान एक जन अंदोलन है वैसे ही भारत में बनी चीज खरीदना भारतियों द्वारा बनाई चीज खरीदना बोकल फोर लोकल ये हमें ब्यहवार में लाना ही होगा और मुझे विश्वास है सब के प्रयास से मुझे विश्वास है भी करके रहेंगे आप याद करिए पिछली दिवाली हर किसी के मन मस्तिस्क में एक तना था लेकिन इस दिवाली सो करोड वैक्सिन डोज के कारण एक विश्वास का भाव है अगर मेरे देश की वैक्सिन मुझे सुरक्षा दे सकती हैं तो मेरे देश का उत्पाणन मेरे देश में बने सामान मेरी दिवाली और भी भव्य बना सकते हैं दिवाली के दोरान विक्री की एक तरफ और बाकी साल की विक्री एक तरफ होती है हमारी यहाँ दिवाली के समय चोहारों के समय विक्री एक दम बढ़ जाती है सौ करोड वैक्सिन डोश हमारे छोटे-छोटे दुकान दारों हमारे छोटे-छोटे उद्धेमियों हमारे रेहडी पट्रिर वाले भाईयों बहनों सभी के लिए आशा की किरन बन कर आई है ताथियों आज हमारे सामने अमृत महोत्सव के संकल्ब है तो ऐसे में हमारी ये सभलता हमें एक नया आत्म विस्वाद दिलाती है हम आज कह सकते हैं कि देश बड़े लक्षताय करना और उसे हसिल करना बखुबी जानता है लेकिन इसके लिए हमें सतत सावधान रहने की जरुवत है हमें लापरवान नहीं होना है कवज कितना ही उत्तम हो कवज कितना ही आधुनिक हो कवज से सुरद्षा की पूरी गारंटी हो तो भी जब तक युद्ध चल रहा है हतियार नहीं डाले जाते मेरा आग्रह है कि हमें अपने त्यौहारों को पूरी सतर्वता के साथ ही मनाना है और जहां तक मास्क का सवाल है कभी कभी जरा लेकिन अब तो डिजाइन की दुनिया भी मास्क में प्रविश्च चुकी है मेरा इतना ही कहना है जैसे हमें जूते पहन करके ही बार जाने के आदर लग गई है बस वैसे ही मास्क को भी एक सहथ स्वभाव बनाना ही होगा जिन को अभीत्ता